बच्चों five numbers are in AP whose sum is 25 है ना, प्रोडक्ट इज 2520। If one of these five numbers is minus half, अगर इन पांच नंबरों में एक नंबर माइनस हाफ है, ठीक है, ओके, तो आपको बताना है then the greatest number amongst them is. तो बच्चों शुरू करते हैं। तो पांच नंबर है बच्चों, सम कितना आ रहा है 25 है ना, तो सम 25 है, तो आप नंबर्स क्या मान सकते हैं बच्चों। पहला स्टेप ये है कि आपने जो सम है, ठीक है ना, नंबर्स हैं वो ऐसे मान लो आप, A minus two D, A minus D और बच्चों ए, ए प्लस डी और ए प्लस टू डी है ना, इस तरह से नंबर मान लो। ये पहला थॉट, ठीक है, क्योंकि उनका सम दे रखा है। अब बच्चों सम 25 है तो ए कितना आ जाएगा, 5 आ जाएगा, है ना, बहुत ईजी। अब बच्चों उसने बोला है कि प्रोडक्ट जो है, प्रोडक्ट इज दिस, तो प्रोडक्ट करोगे बच्चों फर्स्ट और लास्ट का कर लो, है ना, alpha minus beta alpha plus beta आ रहा है, तो A square minus four D square, और सेकंड और फोर्थ का कर लो A square minus D square, और बच्चों 5 से उसको डिवाइड कर लो, तो 5 से डिवाइड किया तो कितना आ जाएगा, 504 आ रहा है, ठीक है। वापस बच्चों आप एक ही जगह आप रख दो 5 है ना, तो पाँच पच्चीस माइनस बच्चों तो छः सौ पच्चीस आ जाएगा, छः सौ पच्चीस माइनस बच्चों पच्चीस इंटू चार और पच्चीस एक सौ पच्चीस डी स्क्वायर प्लस कितना आ जाएगा, फोर डी की पावर फोर, फोर डी की पावर फोर इज इक्वल टू पाँच सौ चार, ठीक है, ऐसा आ रहा है भाई। ऐसा इसके बाद कि आपका कुछ आ, बन रहा होगा quadratic in D, four D की power four minus one twenty five D square, ठीक है, और बच्चों ये कितना आ रहा है वन ट्वेंटी वन है ना, plus one twenty one is equal to zero. बच्चों फटाक से डी स्क्वायर वन दिख गया क्या, फटाक से डी स्क्वायर वन दिख गया, four D square minus one twenty one है ना इज इक्वल टू जीरो। बच्चों डी कितना आ रहा है वन माइनस वन, और एक बच्चों यहाँ पर आ रहा है इलेवन बाई टू और माइनस इलेवन बाई टू। बच्चों डी वन और माइनस वन के मायने जो है वो पांच नंबर्स के रिगार्डिंग सेम ही होंगे, क्योंकि आप पांच में क्या कर रहे हो, वन ऐड सब्ट्रैक्ट यहाँ और वन ऐड सब्ट्रैक्ट इधर कर रहे हो वन और माइनस वन के लिए। बच्चों इलेवन बाई टू और माइनस इलेवन बाई टू के भी माइनस सेम होंगे, क्योंकि आप बेसिकली ए में से इलेवन बाई टू का डबल इलेवन बाई टू का और सब्ट्रैक्ट कर रहे हो और ऐड कर रहे हो, या फिर माइनस इलेवन बाई टू आप ऐड सब्ट्रैक्ट कर रहे हो, ठीक है। अब इसने बच्चों एक चीज़ बोली है कि पांच नंबरों में if one of these is half, बच्चों अगर आपके नंबर में एक पाँच है, ठीक है, और एक बच्चों आपका वन और माइनस वन है, तो ये क्या आ गया, इंटीजर आ जाएंगे ना सारे, ये इंटीजर नहीं है तो इसका मतलब ये सॉल्यूशन तो आपके रिजेक्ट हो जाएंगे। और आप इलेवन बाई टू ले लो, then the greatest number among them is, तो बच्चों ये लेकर के मैं ये वाली चीज़ लिख लेता हूँ, तो मैंने लिख लिया फाइव प्लस इलेवन कितना आ जाएगा, सिक्सटीन आ जाएगा, है ना, सिक्सटीन। बच्चों ए ऑप्शन आपका आंसर।